हेलो भाई लोग I hope you all are doing well और रिसेप्शन में जाकर शादियों के इस सीजन का मजा भी ले रहे होगे। और थंबनेल एंड टाइटल से तो आप समझ ही गए होंगे कि ये वीडियो होने वाला है 23 फरवरी को रिलीज हो चुकी Article 370 एंड CRAKK मूवी के ऊपर। और मेरे कुछ गुप्त सूत्रों के हिसाब से जनता का इंटरेस्ट Article 370 में थोड़ा ज्यादा है। तो पहले बात करते हैं Yami Gautam and Priyamani starrer Article 370 के ऊपर। कहानी की शुरुआत होती है जूनी मतलब Yami Gautam के एक मिशन से, जहां पर वो एक टेररिस्ट को पकड़ने के लिए अनऑफिशियल मिशन बनाती है, जिसके बाद अथॉरिटीज इससे नाखुश होकर इसका ट्रांसफर जम्मू कश्मीर से दिल्ली कर देते हैं। फिर कुछ समय के बाद प्रियमणि, जिनका इस मूवी में नाम राजेश्वरी है, यामी को national investigation agency NIA join करने का ऑफर देती है, जहां यामी को एक टीम लीड करनी है जिसका main objective Jammu and Kashmir में शांति बनाए रखना होगा। लेकिन फिर एक के बाद एक दर्दनाक हादसे होने चालू हो जाते हैं जो गवर्नमेंट को मजबूर करते हैं ये सोचने के लिए कि कैसे Article 370 हटाया जाए, जिसके बाद कुछ एक्सपर्ट्स Article 370 हटाने का सॉल्यूशन ढूंढते हैं एंड अल्टीमेटली Article 370 हटा दिया जाता है। इस मूवी का सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट इसकी राइटिंग और इसके डायलॉग्स हैं, और बहुत से ऐसे डायलॉग्स भी हैं जिनको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। स्पेशली एंड में एक आता है कि क्या बात कर रहे हैं यहाँ, जान भी दे देंगे कश्मीर के लिए। ये डायलॉग ट्रेलर में उतना खास तो नहीं लगता, बट जब आप इस डायलॉग को पूरी कॉन्वर्जेशन के साथ सुनते हो तो समझ में आता है कि इस डायलॉग में कितना दम है, और फिर खुद ब खुद सीट से खड़े होकर इस डायलॉग को रिपीट भी करने लगोगे। और अगर बात डायलॉग डिलीवरी की हुई है तो मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि Yami Gautam को देखकर आप थोड़ा सहम जाओगे, बिकॉज इनके डायलॉग्स रिफ्लेक्ट कर रहे थे कि एक मजबूर सोल्जर, एक सच्चा देश प्रेमी कैसा महसूस करता है जब देश में कुछ गलत होते दिखता है, और वो दर्द आपको इनकी आंखों में दिख जाएगा। और इस मूवी के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मुझे भी नहीं पता थी कि ये मूवी एक सच्ची घटना पर आधारित तो है, पर इसे एक फिक्शनल स्टोरी के फॉर्म में दर्शाया गया है। अजय सर ने इस मूवी की शुरुआत में एक वॉइस ओवर भी दिया है जो इस मूवी के बारे में एक ब्रीफ आइडिया दे जाता है, एंड स्पेशली Article 370 कहां से आया और कैसे आया ये भी बता जाता है। एक पॉइंट जो शायद किसी और ने नोटिस नहीं किया होगा, ये मूवी महिला शक्ति का भी अच्छा एग्जाम्पल है, and this is literally what we should expect from आज की नारी। And seriously Yami Gautam and Priyamani की परफॉर्मेंस इज सुपर्ब, एंड इसे कहते हैं एक अच्छी मूवी जो वुमेन पावर को भी दर्शाती हो, ना कि दूसरी मूवीज के तरह वुमेन एम्पावरमेंट के नाम पर यूथ को गलत रास्ता दिखाने का काम करे। वैसे तो Article 370 में एज सच कोई लूप होल नहीं था, बट मूवी में पुलवामा अटैक वाले हादसे को भी कवर किया गया है, जिसको शायद कुछ और मिनट दिए होते तो ज्यादा अच्छा होता, क्योंकि भले ही इस अटैक को पांच साल हो गए हैं लेकिन जख्म आज भी हरे हैं। और मैं अच्छे से जानता हूं कि आप भी मेरी तरह जब इस अटैक को किसी मूवी या वेब सीरीज में देखते होंगे तो आपकी आंखों में भी आंसू आ जाते होंगे। वैसे इस मूवी में कोई हार्डकोर एक्शन नहीं है, तो मूवी देखने से पहले किसी मेजर एक्शन सीक्वेंस की उम्मीद बिल्कुल मत करना। All over it's a must watch film, and जब इस मूवी का एंड होगा तब आपके मन को एक अलग सा सुकून मिलेगा। और कसम से ये मूवी जब एंड हुई मेरे मन में बस एक ही सवाल आया कि ये मूवी एंड क्यों हुई, इतनी ज्यादा प्यारी मूवी है ये। मैं आप लोगों से बस यही कहूंगा कि आप खुद भी जाइए और स्पेशली घर के छोटे बच्चों को भी ये मूवी दिखाइए, क्योंकि हो सकता है कि Crack ना तो आप खुद देखो ना ही अपने बच्चों को देखने दो। बट पहले ही बता दूं कि it is not a bad film, क्योंकि ट्रेलर देखकर मुझे भी लगा था कि ये मूवी बिलो एवरेज होगी बट ऐसा नहीं है। लेकिन उतनी अच्छी भी नहीं है कि इसे देखने के लिए सिनेमा हॉल तक जाना पड़ जाए। और अगर आपको नहीं पता तो बता दूँ कि क्रैक मूवी बेस्ड है extreme sports पर, जिसका नाम है मैदान, जहाँ डिफरेंट टाइप की रेस एंड स्पोर्ट्स होते हैं, जिन्हें जीतने पर करोड़ों रुपए मिलते हैं, लेकिन हारे तो जान भी जा सकती है। मूवी की स्टार्टिंग तो ट्रेन पर विद्युत जामवाल के स्टंट्स के साथ होती है, लेकिन उसके जस्ट बाद ही एक इमोशनल बैकड्रॉप आता है, जिसमें पता चलता है कि विद्युत के बड़े भाई ने, जिसका नाम निहाल है, extreme sports में पार्टिसिपेट किया था, लेकिन फाइनल राउंड में मारा गया था। और इस वजह से विद्युत अपने और अपने बड़े भाई के सपने को पूरा करने के लिए मैदान में पार्टिसिपेट करता है, जहाँ उसे ये बताया जाता है कि मैदान के होस्ट देव ने मतलब अर्जुन रामपाल ने उसके भाई निहाल को साजिश करके मारा था। और इसके बाद विद्युत का मेन मोटिव फाइनल राउंड जीत के अर्जुन को मारने का हो जाता है और फाइनल राउंड जीत के विद्युत अर्जुन को मार भी देता है, लेकिन अर्जुन मरते हुए डिस्क्लोज करता है कि उसने निहाल को नहीं मारा था। अब अगर देव ने निहाल को नहीं मारा तो फिर किसने मारा था? अब ये तो आपको मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। बट जहाँ तक मूवी की बात है it might not disappoint you क्योंकि इस मूवी का major portion action and sports में ऑक्यूपाइड है, जो कि बहुत अच्छे भी है। एंड देखकर अच्छा भी लगता है कि ऐसे एक्सपेरिमेंट्स इंडियन मूवी में होना चालू हो चुके हैं। एंड नो डाउट की मूवी का बैकग्राउंड स्कोर बढ़िया है, जो इसके एक्शन सीक्वेंस एंड स्पोर्ट्स कोटे को और एनहेंस कर देता है। पर मूवी जैसे ही फास्ट पेस पर जाने लगती है, वैसे ही अननेसेसरी रोमांस आ जाता है, जो इस मूवी को बोरिंग एंड स्लो कर देता है। और इसी वजह से ये मूवी अपने एक्शन स्पोर्ट्स वाले प्लॉट से भटक जाती है। इस पूरी मूवी में अगर मुझे किसी की एक्टिंग पसंद आई है तो वो है Arjun Rampal. And no doubt कि ये बंदा नेगेटिव रोल्स बखूबी निभाता है। लेकिन दूसरी ओर, विद्युत जामवाल का कैरेक्टर एक छपरी है, जो विद्युत की पर्सनैलिटी को बिल्कुल सूट नहीं हो रहा था। और इस मूवी का नाम क्रैक इसलिए है क्योंकि विद्युत को थोड़ा क्रैक बंदा दिखाया गया है, जो कुछ भी कर सकता है। लेकिन इस छपरी कैरेक्टर की वजह से मेजोरिटी जनता को ये मूवी ना पसंद आएगी। But I too respect Vidyut Jammwal. At least उन्होंने अब की बार कुछ नया ट्राई किया है, जो अच्छा हो सकता था अगर डायरेक्शन एंड स्टोरी पर काम अच्छे से किया होता तो। To be honest Crakk is a one time watch film but अगर इसे एक वेब सीरीज़ के फॉर्म में बनाया होता तो शायद ये चल जाती। अब अगर मुझे Article 370 या क्रैक में से एक मूवी चूज़ करनी हो तो नो डाउट कि मैं Article 370 ही पिक करूँगा, क्योंकि भले ही मेरा interest extreme sports and action movies में हो but I do respect quality content जो Article 370 हमें देती है। And again it's my personal suggestion कि अपने घर के बच्चों को लेकर जाओ एंड Article 370 दिखाओ because ऐसी मूवीज़ की नीड आने वाली पीढ़ी को हमसे ज़्यादा है। बाकी that's all I have for you all today but maybe मैं आने वाले 20-25 दिनों में ड्यून मूवी के ऊपर ही दो तीन वीडियो बनाता हूँ, जिनमें ड्यून के फ़र्स्ट पार्ट का ओवरव्यू ड्यून टू के ट्रेलर का ब्रेकडाउन एंड स्टोरी प्रिडिक्शन हो। एंड लास्ट वाले में ऑफकोर्स ड्यून टू का रिव्यू ही होगा। लेकिन ड्यून हो या कोई और मूवी वीडियो तो आएगा ही, इसलिए देखते रहिए Mohh4all।